रिस्पेक्टेड मनोज झा साहब, नवीद हामिद साहब, भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों में किन किन लोगों के पास वोटर कार्ड हैं, एक बार हाथ उठाइए। आप लोगों में से 15% लोग जब वोटिंग के लिए जाएंगे तो ये पाएंगे कि आपका वोटर कार्ड वहां मौजूद नहीं रहेगा और आप वोट नहीं कर पाएंगे। मेरी एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है हैदराबाद में। हमारा काम है इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। अगर आप ये बैनर की फोटो मुझे दे देंगे तो मैं आप में ये पूरा टेक्स्ट निकाल के टेक्स्ट फॉर्मेट में दे दूंगा। हम लोगों ने इससे पहले कम्युनिटी रिलेटेड बहुत से ऐप्स बनाए हैं। एक है Muslim freedom fighters dot com. ये वेबसाइट पे आप 155 मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स के बारे में आप देख सकेंगे। एनआरसी के लिए हम लोगों ने एक ऐप बनाया है। रिसेंटली तीस्ता सेतलवाद मैम के लिए हेट हटाओ ऐप बना है। मैं इसलिए बता रहा हूं कि अगर आपको किसी तरह की जरूरत है, अगर वो सोशल बेनिफिट करता है तो हम लोग विदाउट एनी चार्जेस आपको टेक्नोलॉजी की मदद करेंगे। हैदराबाद में बैठे हुए मुझे पता चलता है कि ओखला के गफ्फार कॉलोनी में कौन से घर से वोटर गायब हैं। इसलिए पता चल जाता है कि इलेक्शन कमीशन वेबसाइट में पीडीएफ इलेक्टोरल रोल्स रहते हैं। इलेक्टोरल रोल्स को हम लोग डाउनलोड करते हैं। वो भी एक इमेज है, एक तस्वीर है। पाइथन प्रोग्रामिंग के जरिए हम लोग उस तस्वीर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं। इलेक्टोरल रोल्स में आपको ऊपर के हिस्से में गली का नाम रहता है, उसके बाद नाम, फिर गार्डियन का नाम, फिर उम्र और उसके बाद घर का नंबर। जब प्रोग्रामिंग के जरिए हम लोग ये पूरा डेटा को एक्सेल शीट में कन्वर्ट कर देंगे तो हमें पता चल जाता है। मिसाल के तौर पे वोटर सीक्वेंस नंबर 1 है, वहां पे वोटर आईडी है, आदमी का नाम अब्दुल समद है, उनका गली का नाम है और घर नंबर है। तो उसके बाद घर नंबर और गली का नाम जब हम मिलवा देते हैं तो हम लोगों को यूनिक घर पता चल जाता है और कौन से घर में कितने वोटर्स हैं वो पता चल जाता है। मैंने ये काम शुरू किया गुजरात के इलेक्शंस के बाद। गुजरात के असेंबली इलेक्शंस जो 2017 में हुए थे, वहां पे 16 जगहों पे बीजेपी ने जीती थी सिर्फ 3000 के मेजॉरिटी से। मिसाल के तौर पे आप गोधरा ले लीजिए, गोधरा में बीजेपी की मेजॉरिटी थी 253 वोट्स। वहां की जब मैं वोटिंग, वोटर लिस्ट एनालाइज कर रहा था तो मैंने ये पाया कि 1800 मुसलमान घर गोधरा में ऐसे थे जिसमें एक ही वोटर था। क्या ये, क्या ये पॉसिबल है? इसी तरह से आप देख लीजिए ढोकला, बोटाद, हिम्मतनगर, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में 15 से 20% मुसलमान घर ऐसे मिल रहे हैं जिनमें सिर्फ एक ही वोटर कार्ड मौजूद है। अब ये वोट गए कहां? नंबर 1, वोट जाने की वजह है शरारत। कुछ लोग हैं जो जानते हैं कि इस पोलिंग बूथ में लास्ट टाइम कौन सी पार्टी को ज्यादा वोट मिले और उनके नाम से फॉर्म 7 अप्लाई कर देते हैं। अगर मैं चाहता हूं कि नवीद साहब का वोट चले जाए तो मैं ऑनलाइन जाके फॉर्म 7 फिल कर सकता हूं कि नवीद हामिद साहब यहां नहीं रहते।
असल में होना यह चाहिए कि पोलिंग बूथ एजेंट जाके वेरीफाई करना है, उसके बाद नाम निकलना है, पर नाम निकल जाता है। दूसरी है इग्नोरेंस। ज्यादातर मुसलमान दलित तबके किराए के मकान में रहते हैं, वो घर बदलते हैं और अपना वोटर कार्ड चेंज नहीं करते। तो जब कोई पोलिंग बूथ एजेंट वेरिफिकेशन के लिए आता है, उनका नाम निकाल देता है। तो इन वजहों से 20 परसेंट मुसलमान घरों में अब एक ही वोट मौजूद है। कर्नाटका में जैसा आप देख रहे थे, हमने पता लगाया कि 18 लाख मुसलमान घर कर्नाटका में ऐसे थे जिनमें सिर्फ एक ही वोटर था। हम लोगों ने ऐप बनाया और लिस्ट पब्लिश कर दी। जैसे ही लिस्ट पब्लिश हो गई, आर्टिकल्स आए, कैरवान डेली में एक आर्टिकल आया था, फिर डेक्कन हेराल्ड ने उसको कवर किया, फिर इंडिया टीवी में उसके बारे में प्रोग्राम किया। तब इलेक्शन कमीशन मेरे ख्याल से इंडियन हिस्ट्री में इलेक्शंस के डेट आ जाने के बाद नॉमिनेशंस के बीच में फिर से इलेक्टोरल ड्राइव कंडक्ट किया। तमाम पचास हजार पोलिंग बूथ को, पोलिंग बूथ एजेंट्स को भेजा और कहा जिनके भी नाम नहीं है वो वापस नाम सिस्टम में ला सकते हैं। ये वोटर ऐप हम लोगों ने बनाया। सिर्फ तीन हफ्तों में एक वीडियो वायरल हो गया और बारह हजार वॉलंटियर्स, ये कोई पार्टी के नहीं है, आप जैसे सोशल एक्टिविस्ट हैं, स्टूडेंट्स हैं, इन्होंने डाउनलोड किया और ऐप में आपको दिख जाएगा कि कौन से घर में वोटर गायब है, उनके घर तक पहुंचे और उनका वोटर कार्ड बनाने में मदद की। सियासत में ये आर्टिकल आता, इलेक्शन कमीशन जो फरवरी 28 को कह दिया था कि वोटर लिस्ट फाइनल है, 12 लाख नए वोटर्स ऐड हुए इस प्रोसेस की वजह से। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी कामयाबी है कि 12 लाख वोटर्स सिस्टम में आ गए सिर्फ तीन हफ्ते के पीरियड में। ये आर्टिकल में हम लोगों ने पूरी मेथोडोलॉजी दी है, आप पढ़ सकते हैं economic and political weekly article में। अब देखिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम, पूरे इंडिया में तीन करोड़ मुसलमान वोटर सिस्टम में नहीं है। सितंबर सेकेंड 2018 के हिसाब से इंडिया का पॉपुलेशन है 135 करोड़। अगर मुस्लिम परसेंटेज हम लेंगे 14.2 परसेंट, उसके हिसाब से 18.9 करोड़ मुस्लिम पॉपुलेशन है। अक्सर पॉपुलेशन ऑफ वोटिंग 62 परसेंट रहता है जिनके 18 साल या उसके ऊपर रहते हैं। तो 11 करोड़ मुसलमान वोटर्स रहने चाहिए थे, बट उनमें से 3 करोड़ मिसिंग है। सिमिलर प्रॉब्लम दलित वोटरों का भी है। दलित कम्युनिटी में 4 करोड़ वोटर्स मिसिंग है। अब यह प्रॉब्लम है तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सिंपल सॉल्यूशन है, प्ले स्टोर में जाइए, मिसिंग वोटर्स ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए। अगर आप ऐप इंस्टॉल कर लेंगे तो ऐप में आपके पूरे कॉन्स्टिट्यूएंसी के पोलिंग बूथ आपको दिखेंगे। अगर आप एक पोलिंग बूथ क्लिक करेंगे तो आपके उसमें कितने गली है और गली में कितने घर है दिख जाएंगे। अगर आप एक घर को क्लिक करेंगे तो घर में कितने वोटर है दिख जाएंगे। तो आप उन घरों पे जाइए जो घर में सिर्फ एक ही वोटर बता रहा है, और जब जाएंगे उनको पूछेंगे आपको पता चलेगा कि उस घर में एक से ज्यादा वोटर मौजूद हैं, तो दो मिनट के अंदर उसी ऐप के जरिए आप फॉर्म फिल कर सकेंगे। पहले मैं वॉलंटियर्स को कहता था कि आप डायरेक्टली जाके इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में फॉर्म फिल कीजिए।
बट मसला यह है कि इलेक्शन कमीशन का फॉर्म इतना बड़ा है कि वो वॉलंटियर वहां फिल नहीं कर पाता। तो हम लोगों ने ऐप में एक ऐसा फॉर्म बना दिया है, सिर्फ तीन चीज आपको फिल करना है, एज प्रूफ डॉक्यूमेंट क्लिक करना है, कैमरा क्लिक करना है, उनका आधार कार्ड लेके बटन दबा देना है, आधार कार्ड अपलोड हो जाएगा। इसी तरह से उनका एड्रेस प्रूफ अपलोड हो जाएगा। तो जैसे ही ये चीज आप अप कर देंगे, ये डिटेल्स पूरे हमारे बैकएंड में आ जाएंगे। हमारे पास हैदराबाद में जो ऑफिस है वहां से हम लोग वो डेटा को लेंगे और इलेक्शन कमीशन वेबसाइट में फिल करेंगे और वहां से ट्रैकिंग नंबर लेंगे और हमारी वेबसाइट में सेव करेंगे। और हर दिन रात में हमारा एक प्रोग्राम कंटिन्यूअसली चलता रहेगा जो देखेगा कि आज स्टेटस क्या है। पहला स्टेटस है सबमिटेड, दूसरा सब स्टेटस है बीएलओ अपॉइंटेड, थर्ड है बीएलओ वेरीफाइड। अगर एक स्टेज और दूसरे स्टेज के बीच में पांच दिन से भी ज्यादा वक्त अगर लग रहा है तो हम लोग मेल कर देंगे ईआरओ को कि इतना टाइम क्यों लग रहा है। आपका कार्ड जब तक मिलेगा हम लोग उसको कंटिन्यूअसली ट्रैक करते रहेंगे। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह तीन हफ्तों में, तीन हफ्तों में 7,900 लोगों ने ऐप डाउनलोड किया है और उन्होंने 22,000 नए वोटर कार्ड नए वोटरों को अप्लाई किया है, जिनमें से 20,000 फॉर्म हम लोग ऑलरेडी फिल कर चुके हैं। देखिए, हम लोगों ने 649 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज का डेटा अभी तक ऐप में अपलोड किया है, जिससे हिसाब से 34 लाख मुसलमान घर ऐसे हैं जिनमें वोटर कार्ड नहीं है। देखिए, इस तरह से हम लोगों को रिपोर्ट मिलती है कि किस वॉलंटियर ने कितने लोगों का वोटर कार्ड अप्लाई किया है। आउट ऑफ 10 वॉलंटियर्स अल्हम्दुलिल्लाह 4 खवातीन हैं टॉप पोजीशन पे। स्मिता ध्रुवा ने 890 लोगों का वोटर कार्ड फिल किया है। नेहा अंजुम ने 656 लोगों का वोटर कार्ड फिल किया है। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं, अगर आज से आप अपनी जिंदगी का आधा घंटा इस प्रोजेक्ट पे देंगे तो 30 से 40 लाख मुसलमानों को वोटर कार्ड मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ ऐप इंस्टॉल करना है, रजिस्टर करना है, वहां पे हमारा मोबाइल नंबर है, आप मोबाइल नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूं नवीद हामिद साहब का जिन्होंने मौका दिया बात करने का।